नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है सभी दर्शकों का कार्यक्रम NamskarMP में। एक बार फिर से मैं सृष्टिका प्रस्तुत हूँ आप सभी के समक्ष लेकर यह कार्यक्रम। इस खास चर्चा के लिए हमारे साथ जी हाँ एक खास अतिथि भी हैं, विषय विशेषज्ञ भी हैं, आपसे उनकी मुलाकात कराते हैं। मिस्टर विवेक श्रोत्रिय जो एक आईएएस हैं। सर बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आपका, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। और सर आप फिलहाल अपर प्रबंधक संचालक पद पर पदस्थ हैं एमपी टूरिज्म बोर्ड में, जी हाँ गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश में। आ, सर बिल्कुल बहुत पुनः आपका एक बार कार्यक्रम में स्वागत है। और दर्शकों यहाँ पर आपको आज जो हमारे मेहमान हैं स्टूडियो में उपस्थित उनसे भी मिलवा देते हैं। आलोक शुक्ल जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। आप एक कला एवं शिल्पकार हैं बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट में, आपका भी पुनः बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार मैम, धन्यवाद। Thank you.
दर्शकों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारे साथ आज के मेहमान भी हैं, जी हाँ आलोक जी के पास चलते हैं और देखते हैं कि सबसे पहले बता दूं कि क्या खास आ, काम वो कर रहे हैं। दर्शकों जो हमारे घर में पेपर्स होते हैं उनका जब काम नहीं होता है क्योंकि वो आउट ऑफ डेट हो जाते हैं तो हम उन्हें रद्दी समझकर या तो फेंक देते हैं या तो फिर घर में किसी काम में उपयोग कर लेते हैं। लेकिन क्या आपने सोचा कि इसे कुछ अलग तरीकों से भी उपयोग किया जा सकता है इको फ्रेंडली वे में? तो बिल्कुल जानते हैं कि किस तरह कुछ ऐसा ही कार्य कर रहे हैं आलोक जी, तो उनके काम के बारे में जानते हैं। आलोक जी एक बार पुनः स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
जी, बहुत बहुत आभार आपका और स्टूडियो का भी बहुत बहुत आभार कि मेरी इस, मेरे इस प्रयास को और आप लोगों ने जनता के सामने रखने का अवसर दिया।
जी। जी।
तो और <clears throat> हम स्पेशली सस्टेनेबिलिटी और इको फ्रेंडलीनेस को प्रमोट करते हैं।
जी।
कबीरदास जी की एक बात थी कि <clears throat> जस की तस धर दीनी चदरिया। तो ज़्यादा कुछ तो हम नहीं कर सकते, लेकिन है ना कि बूंद बूंद से घट भरता है, तो हम उसी प्रयास में लगे हुए हैं।
बिल्कुल।
और जैसे कि रद्दी अखबार भी है, हालांकि ये तो बायोडिग्रेडेबल है, लेकिन फिर भी ये दो से छः सप्ताह लेता है ज़मीन के अंदर अपने आप को मिलाने में।
जी। जी।
तो हमने यही सोचा कि ये, और दूसरी चीज़ ये सर्वसुलभ है, आसानी से मिल सकता है कहीं भी, और इसके बहुत सारे उपयोग हो सकते हैं।
हम्म। जी।
फिर उसी थीम को लेकर के हमने ये अपने कुछ छात्रों का समूह बनाया और फिर हमने ये हस्तशिल्प बनाने का प्रयास शुरू किया।
जी। जी। जी।
हम पिछले छः सालों से इसका प्रयास कर रहे हैं।
जी। जी, आ, जैसे कि मैं देख सकती हूँ बहुत खूबसूरत खूबसूरत यहाँ पर जो आपने जो हैंडक्राफ्ट्स बनाए हुए हैं, मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा सा ये हमारे दर्शकों को भी दिखाएं।
जी। जी।
और देखिए यहाँ पे दर्शकों कितनी उपयोग की चीज़ें भी आलोक जी ने बनाई हुई है। जैसे कि मैं देख सकती हूँ पेन होल्डर है और यहाँ पर बहुत ही प्यारे गणेश जी। आलोक जी प्लीज़ ये जो गणेश जी और लक्ष्मी माता की जो मूर्ति है प्लीज़ उसे हमारे दर्शकों को दिखाएं।
जी।
देखिए दर्शकों, आलोक जी, क्या ये भी वो पेपर से ही बनाई गई है?
ये देखिए। जी जी बिल्कुल, ये न्यूज़पेपर से बने हैं और ये
दर्शकों कोई सोच सकता है इसे देखकर कि क्या ये न्यूज़पेपर से बने हैं, और मेरे ख्याल से ये काफ़ी हल्के भी होंगे।
जी बिल्कुल, ये वेटलेस हैं।
जी।
आप ये बहुत ही, और सबसे बड़ी बात है कि ये गिराने पे टूटेंगे भी नहीं।
देखिए कितनी अच्छी बात है।
और अगर हम इन्हें नदियों में प्रवाहित करते हैं तो इनमें हमने इसको हार्ड बनाने के लिए चावल का आटा यूज़ किया है, बबूल का गोंद यूज़ किया है और लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए नीम का तेल यूज़ किया है, नमक का प्रयोग हमने इसमें किया है।
जी। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
उसके साथ ही साथ इसमें हमने अखबार की लुगदी का प्रयोग किया है।
जी।
तो ये नदी की तलहटी में जाकर के या तो खाद का काम करेगा या फिर अगर ये गलेगा तो जो जलीय जीव जंतु हैं उसे अपना आहार बना सकते हैं और इसे हम बड़े स्तर पर भी कर सकते हैं आजकल।
जी, यानी किसी भी तरह का नुकसान ये हमारे पानी को, नदियों को नहीं पहुंचाने वाला है, क्योंकि दर्शकों जैसे कि हम देख सकते हैं गणेश जी की मूर्ति है।
जी।
जब गणेश उत्सव आता आता है तो वैसे तो आजकल बहुत लोग जागरूक हो गए हैं, वो इको फ्रेंडली गणेश मूर्तियाँ कोशिश करते हैं कि वो लेकर आएँ, ऐसी मूर्तियाँ जो केमिकल, केमिकल से ना बनाई गई हों, सो that हमारे जो, हमारा जो वातावरण है, हमारी जो खासतौर से नदियाँ हैं उनको नुकसान ना पहुँचे। और ये कितना अच्छा विकल्प है। और बिल्कुल अ, सर यहाँ पर अ, विवेक सर, मैं अ, एक बात यहाँ पर साझा करना चाहूँगी कि जो पर्यटन स्थल है, हम वहाँ पर देखते हैं अक्सर ऐसे हैंडमेड चीज़ों की एग्जीबिशंस एक ख़ास तौर से मुख्यतः एक आकर्षण होती हैं अ, पर्यटकों के लिए।
जी।
तो आलोक जी, क्या अ, आप जो ऐसी टूरिज्म प्लेस होती हैं, टूरिस्ट प्लेस, तो वहाँ पर ये आप इनकी एग्जीबिशंस वगैरह भी डिस्प्ले करते हैं?
जी अ, मैं कहना चाहूँगा सर, और बहुत खुशी भी है मुझे आपसे बात शेयर करते हुए, आपके साथ मंच साझा करते हुए कि हम अ, हमें जो प्लेटफॉर्म मिला था, हमारा जो पहला मंच था वो हमारे स्टेट का पर्यटन भवन ही था।
जी।
वहाँ पे हमने अपने लगभग 10 स्टूडेंट्स के साथ पहली एग्जीबिशन लगाई थी और वहाँ पे स्टेट के लगभग सभी गणमान्य व्यक्तित्व मौजूद थे और हमारी रीता बहुगुणा जोशी मैम भी थी वहाँ पे, अनुपमा जसवाल मैम भी थी, उस समय वो शिक्षा मंत्री थी। तो उन्होंने उनको ये वाला पेन स्टैंड जो है ये बहुत पसंद आया था और स्पेशली उन्होंने इसके लिए हमें 50 पीसेस का ऑर्डर दिया था और मेंशन भी किया था कि यार ये तो तेरा बड़ा अच्छा है और हम हमारे जो विजिटर्स आएंगे इसमें हम उनको गिफ्ट करेंगे। तो ये हमारा पर्यटन से जुड़ा हुआ थोड़ा सा अनुभव है। उसके अलावा मैं अभी हाल में ही कल समाप्त हुआ है <coughs> sorry India international science festival, तो हम 2018 से उसका हिस्सा रहे हैं।
जी। जी।
तो हमें उसमें कई देश विदेश के भी लोग आते हैं, मोस्टली हर स्टेट से तो लोग उसमें पार्टिसिपेट करते ही हैं। तो वहाँ पे भी एक तरीके से ये हमारा जो स्टॉल होता है लोगों के आकर्षण का केंद्र होता है। कई बार हम हमारे पास लिमिटेड एडिशंस होते हैं, हम उन्हें मना भी कर देते हैं कि हम सेल नहीं करेंगे, तो हमसे वो ऑनलाइन कांटेक्ट करके अपनी डिमांड्स बताते हैं, स्टूडेंट्स उसको तैयार करते हैं, फिर हम उसको सेल करते हैं।
जी। अ, विवेक सर, अ, अ, एक बात मेरे मन में आ रही है कि अगर देखा जाए तो जो विदेशी यात्री, जो विदेशी फॉरेनर्स विजिटर्स होते हैं, खास तौर से उनको बड़ी लुभाती है ये चीज़ें।
तो मैं <clears throat> इसमें ऐड करना चाहूँगा, आलोक जी को भी मैं अनुरोध करूँगा कि वो आएँ और हमारे ग्रामीण का जो कार्यक्रम है, रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म का जो कार्यक्रम है, उससे वो जुड़ेंगे। इनके उत्पादों को हम ना केवल इनको हम प्रशिक्षक के रूप में भी इस्तेमाल कर सकेंगे, बल्कि हम सोचेंगे कि जो ग्रामीण लोग बना रहे हैं उसका कुछ एक फॉरवर्ड लिंक बने, कुछ मार्केटिंग उसकी हो सके।
जी। जी।
तो आ, मुझे लगता है कि आज की इस परिचर्चा के बाद आ, शायद इसका भी कुछ आ, आगे बढ़ सकेंगे।
जी, और अगर देखा जाए तो पर्यटन विभाग एक तरीके से लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने में भी अपनी भूमिका निभा रहा है और जो आलोक जी जैसे जो क्राफ्टमैन हैं, जो अपने नए नए इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ आगे आ रहे हैं, eco friendly eco friendly products लेकर आए हैं, लेकर आ रहे हैं, इन लोगों को भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट ये विभाग दे रहा है। आलोक जी, अ, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि ये जो आइडिया है, ये बिल्कुल एक इनोवेटिव आइडिया है, ये कैसे आपके दिमाग में आया?
जी।
क्योंकि पेपर को देखकर शायद ही हमें कुछ सूझे कि कुछ हम अपने उपयोग की चीज़ें भी बना सकते हैं।
एक्चुअली मैं मैं फ़ाइन आर्ट का स्टूडेंट भी रहा हूँ और फिर बाद में पढ़ाई के साथ साथ ही फिर मुझे बेसिक शिक्षा विभाग से जुड़ने का मौका मिला।
जी।
तो बेसिक शिक्षा विभाग से जुड़ने का हमको मौका मिला, तो वहाँ हम उनको एक साधारण पहले का जो है कला का शिक्षण देते थे। फिर हमें लगा कि हम क्यों ना कुछ ऐसा करें कि जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो पास आउट होने के बाद इंडिपेंडेंट भी हो सकें, एट्थ पास आउट होने के बाद।
हम्म, हम्म।
तो हमने ये जो है अपने आसपास उपलब्ध चीज़ों पे पहले हमने बैम्बू पे काम करने के लिए सोचा था, लेकिन उसकी बहुत उपलब्धता नहीं हो पाई और उससे हैंड्स वगैरह में कट लग जाते थे।
जी, जी। जी।
फिर हमें लगा कि ये सबसे सॉफ्ट चीज़ है और ये इस पे हमें खर्चा बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
ये फिर हमारे माननीय प्रधानमंत्री महोदय की मुहिम आई की वेस्ट टू वेल्थ, तो हमने उसको भी फोकस में रखते हुए इसको टारगेट किया।
जी बिल्कुल आलोक जी, मैं चाहूँगी कि जो भी आपके जो हैंडक्राफ्ट पीसेस हैं, बिल्कुल आप विवेक जी को भी एक-एक करके वो दिखाएं कि आपने क्या-क्या चीज़ें बनाई हैं पेपर का उपयोग करते हुए।
जी। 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 जी, सबसे पहले तो कल हमारा गणतंत्र दिवस आने वाला है और ये हमारा पहला क्राफ्ट है जो हमने न्यूज़पेपर से स्टार्ट किया था सर।
जी।
ये हमारा, इसको हम पेन स्टैंड के तौर, मतलब पेपर बेड के तौर पे भी यूज़ करते हैं सर। इसमें जो होल है वो फ्लैग स्टैंड के तौर पे भी यूज़ करते हैं और अभी सडनली हमारे कुछ कस्टमर्स ने बताया कि वो उसे इंटेंस स्टिक होल्डर के तौर पर भी यूज़ कर रहे हैं।
नेशनल फ्लैग भी है। हम्म।
और सर ये अ, हमारा जो है डेस्क ऑर्गेनाइज़र है, इसमें हम बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं।
जी।
और ये ये पेन स्टैंड जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ सर, ये हमारा फ्लावर वेस है।
जी।
और सर ये हमारा जो है ये टेबल कोस्टर्स हैं सर न्यूज़पेपर के, ये लाइट वेट हैं।
जी।
बात है।
और जी।
और अ, मैं वहाँ पीछे देख सकती हूँ कि स- कुछ ऑर्गेनाइजर पैटर्न पे भी आपने चीज़ रेडी करी है।
जी। जी।
ये बहुत देर से मैं इसे देख रही थी और दर्शकों ये पीस मुझे बहुत आकर्षित कर रहा था, क्योंकि आप सोचिए इसको आप कितनी सारी छोटी-छोटी चीज़ें रखने में उपयोग कर सकते हैं और वो देखने में भी कितना खूबसूरत लग रहा है।
जी।
आपकी टेबल, आपके कॉर्नर की शोभा भी अ, बिल्कुल बढ़ाएगा।
जी।
अ, आलोक जी, जैसे कि आपने बताया था कि आप वर्कशॉप भी करते हैं, आप बच्चों को सिखाते भी हैं, तो अपनी उन वर्कशॉप के बारे में हमारे दर्शकों को बताएँ।
जी। जी। जी, जी। अ अ, शुरुआत तो सबसे पहले मेरी मेरे विद्यालय से ही हुई थी, जहाँ पे हम सैटरडे को लगभग 10-15 बच्चों का ग्रुप बना करके पर सैटरडे हम उनको ट्रेन करते थे।
जी। हम्म, हम्म।
उसके बाद फिर मुझे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का सपोर्ट मिला और फिर मैंने अ, जो है अ, बीच में एक चीज़ मैं और ऐड ऑन करना चाहूँगा, हालाँकि वो न्यूज़पेपर पर नहीं है, बट हमारी वो ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है।
जी। जी। जी।
हमारे यहाँ की अ, अ, मुख्य विकास अधिकारी महोदया थी श्रीमती शरणीत कौर ब्रोका जी।
जी। हम्म।
तो उन्होंने मुझसे कहा, आलोक तू इतने अच्छे काम कर रहा है, इतनी क्रिएटिव वर्क कर रहा है, तो क्या तू क्रोशिया से भी कुछ करा सकता है? वो वर्क तो हमारे अ, अभी इधर उधर गायब हो जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा मैम बिल्कुल मैं प्रयास करता हूँ। तो हमने स्वयं सहायता समूह की महिलाओं से केवल सूती धागे से और क्रोशिए से राखियाँ बनवाई थी और उसका हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला। इवन मुझे मौका मिला खुद उसे अ, मुख्यमंत्री जी के ऑफिस में ले जा कर के प्रेजेंट करने का, तो उधर से उनका आशीर्वचन लेटर भी आया था और जो भी हमने तैयार कराया था सर, विद इन 2 डेज हमारी सारी सेल हो गई थी।
जी। जी।
उसके बाद फिर लगभग दीपावली के आसपास हम ये लक्ष्मी गणेश की मूर्तियाँ स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के साथ बनवाते हैं।
जी।
और ये हमारा गुल्लक है, ये गुल्लक भी हम अक्सर बनवाते हैं अ, स- अ, दीपावली के आसपास।
गुल्लक जी। जी।
और फिर उसके बाद हम अभी रिसेंटली पिछली दीपावली पे हमने कारागार की महिला कैदियों के साथ वर्क किया।
ये एक बहुत ही अच्छा कदम था।
जी, ज- वो भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का सपोर्ट मिला हमें।
जी।
हमारी तत्कालीन जिलाधिकारी महोदया थी श्रीमती सौम्या अग्रवाल जी, तो उन्होंने कहा कि अ, मतलब क्रिएटिविटी किल्स द निगेटिविटी, तो हमने उसी थीम को आगे बढ़ाया और वहाँ पे हमने ये लक्ष्मी गणेश की मूर्तियाँ बनवाई।
जी, जी। यानी आपके पास जो आइडियाज़ हैं वो तो हैं ही, और साथ में लोगों, लोगों के आइडियाज़, अगर किसी ने कोई बात कही है तो उनको भी आप कोशिश कर रहे हैं कि वो आप अपनी क्रिएटिविटी में उन बातों का भी ध्यान रखें।
जी। जी।
बहुत अच्छी बात है। अ, आलोक जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपने जैसे कि जिक्र किया था कि ये अलग-अलग थीम पर भी आप अपने प्रोडक्ट्स बनाते हैं, तो ऐसी कौन-कौन सी थीम है जिन पर आपने प्रोडक्ट्स डेवलप किए हैं?
जी। जी, जी। अ, सबसे पहले तो जैसा मैंने बताया हम अ, अंग्रेजी माह से ही शुरू करते हैं, जनवरी से।
जी।
तो हम अ, स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस के थीम पे बनाते हैं।
जी।
उसके बाद फिर हमारे फेस्टिव थीम्स की जैसे कि अ, होली, दीवा दीपावली या फिर बीच रक्षाबंधन। ये चार ऐसे त्यौहार हैं कि जिनसे हमारी थीम्स बिल्कुल जुड़ी हुई हैं और हम थोड़ा-सा रिसर्च करके और इनोवेशन अपनी चीज़ों में लेकर के आते हैं। जैसे ये गुल्लक है, तो इसी गुल्लक को अगर हमने डबल लेयर पे लिया हुआ है तो ये गुल्लक बन जाता है।
जी। जी।
हम इसको थोड़ा-सा अंदर टिल्ट करके इसको हम अ, खोलने बंद जैसा भी बना देते हैं, तो वो गुलाल रखने के काम में आ जाता है।
जी। हम्म, हम्म।
और फिर बहुत सारी अ, डेकोरेटिव आइटम्स भी बनाते हैं हम लोग अ, त्योहारों को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि लोकल जो मेले होते हैं उसमें हमारे लोकल कस्टमर्स ही होते हैं।
हम्म।
जो तो उन्हें अपनी <clears throat> संस्कृति, अपने त्योहारों से जुड़ी हुई चीज़ें लेकर के जाना बहुत पसंद होता है। तो हमारी
जी।
आलोक जी को मैं सुझाव देना चाहूँगा कि आप अपने जो थीम्स हैं इसमें थोड़े से हेरिटेज से संबंधित चीज़ें भी कर सकते हैं।
थीम वहीं पे जी। जी।
जैसे आपका मैं ये वाला देख रहा था प्रोडक्ट, तो इस तरह का जैसे हमारा सांची का गेट है, आप उस पर हाँ, तो आप उसको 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 बनाइए, आप सांची स्तूपा बनाइए, या ऐसी चीज़ें जो ऐसे सोविनियर जो मध्य प्रदेश के के किसी स्ट्रक्चर का जो अपना हेरिटेज का उसको प्रतिनिधित्व करते हैं, उनको भी आप बना कर लाइए।
जी। जी। जी, जी सर, ये इंस्पायर्ड भी वहीं से है, मैं ऐड ऑन नहीं कर सका सर। जी जी। जी जी। सर ये था, मतलब समयाभाव के कारण हम उसको रिप्रेजेंट नहीं कर सके, लेकिन ये ज़रूर हमने था सर।
जी।
हमने कुछ और भी पेन स्टैंड बनाए थे जिसपे हमने यहाँ की केव पेंटिंग्स को उकेरा था, उनको हमने जो है जूट ट्वाइन के थ्रू उकेरा था। और कोणार्क का सर जो मेन सर्कल है उसके आधार पर भी हमने एक क्राफ्ट बनाया था टेबल कोस्टर का, तो वो लिमिटेड ही बना था, बट वो सेल हो गया, तो right now I can't present here.
बढ़िया है।
आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अपने इतने प्यारे प्यारे प्रोडक्ट्स कार्यक्रम में लाने के लिए, हमारे दर्शकों को उन्हें दिखाने के लिए।
Thank you ma'am. Ji
और एक ये इनोवेटिव आइडिया भी है कि जो भी हम जैसे कि ऐसे प्रोडक्ट मार्केट में लेने जाते हैं तो अब कहीं ना कहीं जो भी आज का कार्यक्रम देख रहे हैं दर्शक, उनके कहीं ना कहीं दिमाग में एक ज़रूर बात आएगी कि अगर हम पेन होल्डर खरीद रहे हैं तो हम पेपर से बना हुआ पेन होल्डर खरीदें और प्रकृति को बचाने में कुछ योगदान दें।
जी
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में आने के लिए।
जी, बहुत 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 आभार आपका भी, पूरी टीम का।
तो आज के लिए इतना ही कार्यक्रम है, अगले अंक में आपसे फिर मिलना होगा। मुझे अनुमति दीजिए, नमस्कार।